जौर खरीफ और जायर में बोई जाने वाली महत्तुपूर्ड फसल है चारे की यही एक मात्र फसल है जिसकी खेती देश में बड़े पैमाने पर की जाती है जौर का हराचारा बहुत ही पौश्टिक होता है और इसे बस बड़े चाव सिखाते हैं जौर का जनम अस्थान अफरीका माना जाता है लेकिन कुछ बिद्वानों का मत है उतरी भारत ही जौर का जनम अस्थान रहा होगा लेकिन कुछ भी हो जौर की खेती हमारे भारत देश में पराचीन काल से होती आई है में हमारे भारत देश में ​​ जुरोज की ख्यटी संसार के अंने देशों की अपेछा सर्बादिक छेटफल में होती है, भारत में करनाटक राज्य में ​​ जुरॉज کی ख्यटी सबसे जारा की जाती चेटफल की दिरिष्टी से आगे भी जुआ की खेती कई से जाजिम में होता है जिसमें अधिक किये जाते हैं उत्तर प्रदेश मद्य प्रदेश राजस्थान ऐसे तमाम राज हैं जहां पर जुआ की खेती सबसे जारा मात्रा में की जाती है हमारी प्रदेश में जहां सी मंडल में जुआ की खेती बहुत अधिक छेत्रफल में की जाती हैं जुआर गर्म जलवाई की फसल है और भुआई की समय काफी गर्मी चाहती है भूमी में भुआई के समय परियाप्त नमी की अस्वधिया सकता होती है 30-100 cm तक वर्षा वाले छेतों में जुआर की खेती सबलता पूर्बक की जासकती है जुआर की खेती अज्ट कांसता खरीT‍रीद में की जाती है इसमें भी 3 परकाइसी जाते आपाई जाते है जैसे संकर जाती हैं शंक्तुल जाती हैं और देशी जाती हैं संकर यानि हाइबिर्ड जाती है जुन प्रवत्तम रहती है जुए के लिए जब भी जुज्पिक अधार के लिए एंगे को चटनि करने चाहिए की जिसमें पानी ना रुखता हो नहीं तो फس मृसुखने लगती है ज्वाय की बॉए की इक दो बार खेट की अच्छी तरह से जुटाई करके उसके बाद दुप्र हाइड कर सकते हैं अगर जिस खेत में ज्वाय की बॉए करनी है उस खेत में पानी की मातरा ना रुकती हो और एक दो बार जुताई करने के बाद उसमें जो है गोवर की सड़ी हुई खाड डाले जिससे की उपज हमें अधिक से अधिक मिल सके जो आज की बुआई जब भीक की जाए तो उसमें खाड यूम उर्बरक ज्यादा बहुत कुछ नहीं डालना है लेकिन एक दो बार यूरिया आवस्से देते रहना चाहिए ज्वार में जैविक खाड का उपियोग अधिक नहीं करना चाहिए जिससे पानी सोखनी की छंता खेत में बढ़ जाती है और जिससे स्थीचाई बार बार करने पड़ते हैं कहीं कहीं पर इस फसल को अनाज के लिए उगाई की तेजी से हो और अधिक से अधिक हमें उखवादन मिल सके ज्वार की बुआई जून के अंतिम सब्ताह से लेकर जुलाई के पर्थम सब्ताह तक का समय सबसे अच्छा माना जाता है अगर दान्य के लिए बुआई की जा रही है तो फसल को बुआई समय से करने चाहिए औ लेकिन अगर चारे के लिए ज्वार की बुआई की जा रहे है तो फसल की बुआई में जून में की जा सकती है ज्वार की बुआई अगर जून जुलाई में की जाती है तो फसल की सी चाहिए सबसे ज्यादा अवसक्ता पड़ती है ज्वार की फसल को अगर द्रूए के लिए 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 रिफा रूपटवार्टवार्ट तो Sustainable करने की और सगता नहीं होते लिकिन अगर अनाज गली लिए लिफी सूत और आंनेराई गुराई करते वह करते करते खूण धूर्पटवार्ट कर देना अट्यों कैनुत लिए sound घ्रकाव करना सबसे ज्यादा आड़िक होता है मक्का के समान्स जोआर की फ़सल को भी दानेपरते समेक रखवाले करने कि आसकता होती है अगर दाने के लिए वव और गई है फ़सल तो जो है उसे रखवाली करने की आसकता पढ़ती है तो इसलिए उससे रखवाली करते रहना चाहिए अगर अनाज के लिए जवार की बुआई की गई है तो फसल की कटाई नौंबर दिसंबर में कर लेना चाहिए अगर हरे चारे के लिए बुआई की गई है तो फसल को बुआई की दो महीने बाद से कटाई शुरू कर देना चाहिए और सख्ता अनुसार चारे की फसल की कटाई धीरे-धीरे की जाती है और कुट्टी में काट कर पसू को खिला दिया जाता है अगर फसल को चारे के लिए बुआई की गई है तो कटाई के एक बार बारिष होने के बाद ही एक बार पहले बारिष हो जाना चाहिए इस पर पूरी नामक गलाई को साइड रहता है जो अत्यन्त विसायला होता है इसकी मात्रा पौधों की बिर्थी के ज्यादा प्रभाव प अब जाहिए जिससे की फसल को नुक्सान ना हो और हमारी फसल जो है काफी प्रिदी से विकास बिद्धी अपना करता रहे है और जो है दवा का छिड़काव तभी करना चाहिए जब अनाज के लिए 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 गई हो नहीं तो वो जो है अगर खिलाय जाएगा तो उनको भी काफी नुक्सान पहुंचाएगा तो ऐसे में दवा का छिड़काव जब उसमें जो है दाने के लिए फसल की बौई की गई है तभी उसमें दवा का छिड़काव करना चाहिए इसके रोख थाम के लिए तमाम प्रकार की पीचना से दवा है जिसको आप अगले वीडियो आपको मिल याएगा वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेर का ना भूले अगर चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर दे